नमस्कार दृष्टी आईएस के और्गनाइजेशन प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज हम जिस और्गनाइजेशन की बात करेंगे वह है GSI इसका पूरा नाम जियोलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया यानी भारतिय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षन है यह देश का प्रमुख भूवैज्ञानिक अनुसंधान संगठन है जिसकी स्थापना वर्ष 1851 में की गई थी यह खान मंत्राले यानी मिनिस्ट्री आफ माइन्स के अधीन कारेरत है इसका मुख्याले कोलकाता पश्यम बंगाल मिस्थित है और क्षेत्रिय कार्याले लखनओ, जैपुर, नागपुर, हैदराबाद, शिलोंग और कोलकाता मिस्थित है अब जान लेते हैं इसकी प्रिष्ट भूमी के बारे में GSI की स्थापना मुख्य रूप से रेलवे के लिए कोईला भंडार का पता लगाने के उद्देश्य से की गई थी अपनी स्थापना के बाद से इसने ना केवल देश बलकि विश्व भर में भूविज्यान संबंधी सूर्चनाओं के लिए अपनी पहचान बनाई है और यह एक अंतराश्ट्री अस्तर के भूव वैज्यानिक संगठन के रूप में उभर कर आया है जान लेते हैं इसके प्रमुख कार्रियों के बारे में GSI के कार्रियों में शामिल है राश्ट्रिय भूव वैज्यानिक जानकारी जुटा कर उसे अपडेट करते रहना आकलन करना जमीनी हवाई और समुद्री सर्वेक्षण करना और खनिच पुर्वेक्षण और जांच करना आईए नजर डाल लेते हैं इससे जुड़े कुछ अन्य तथ्यों पर वर्ष 2021 में इस संगठन ने अपने 170 वर्ष पूरे किये हैं वर्ष 1951 में MS Krishnan GSI के प्रथम भारतिय महानिदेशक बने तो आज के सेशन में इतना ही अगले सेशन में मिलते हैं किसी नई और्गनाइजेशन के साथ तब तक के लिए धन्यवाद